आज का हमारा टॉपिक है physiology of gastrointestinal system. ये एक physiology का इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। जो भी पॉइंट्स लिखे हुए हैं ना, ये सब सारे इसमें कवर होंगे एक ही वीडियो में। जो BAMS का एज इट इज़ ही सिलेबस दिया हुआ है, ठीक है। और कैसे आपको प्रेजेंट करना है अच्छे मार्क्स के लिए, सारा इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। और ये मेरे हैंड रिटन नोट्स हैं, इसकी सीक्वेंस अलग अलग है। मैंने शुरू किया है जैसे mechanism of secretion of different digestive juice से मैंने शुरू किया है इसको, पर आपके सारे टॉपिक्स कवर हो जाएंगे इस एक ही वीडियो के अंदर। सबसे पहले शुरू करते हैं मैकेनिज्म ऑफ सिक्रीशन, ठीक है, ऑफ digestive juices. इसमें तीन फेजेस आते हैं, cephalic phase, gastric phase, intestinal phase. नाम से ही पता चल रहा है, ठीक है, आ, सभी का। सिफेलिक फेज जब फूड होता है जो माउथ में होता है, ठीक है, माउथ में जब हम फूड टेक करते हैं, इनटेक करते हैं, तो उसकी वजह से, उसकी प्रेजेंस की वजह से या फिर फूड की स्मेल और उसकी साइट, उसकी टेस्ट की वजह से क्या होता है, हमारी जो वैगस नर्व है, ठीक है, वो स्टिमुलेट हो जाती है, जिसकी वजह से सिक्रीशन होती है digestive juice की, ठीक है। मेन चीज़ आपको क्या याद रखनी होती है इसमें कि कौन सी नर्व है और किसकी वजह से, मतलब कहाँ पे है फूड, जैसे माउथ में है सिफेलिक फेज़ में, ठीक है। उसके बाद गैस्ट्रिक फेज़ में फूड कहाँ पहुँचा, स्टोमक में, ठीक है। इसमें क्या होता है, एंटीरो एंडोक्राइन सेल्स की स्टिमुलेशन होती है, ठीक है, जो कहाँ पे प्रेजेंट है, पाइलोरस में, जो क्या है लोअर पोर्शन ऑफ स्टोमक का एंडोडेनियम में प्रेजेंट है, और वो सिक्रीट करते हैं हार्मोन गैस्ट्रिन, ठीक है। उसके बाद है इंटेस्टाइनल फेज, नाम से पता चल रहा है जब फूड पहुंचा स्मॉल इंटेस्टाइन में, देन दे सिक्रेट सिक्रीट करते हैं सिक्रीटिन, कॉली साइटोकिनिन, ठीक है, जो किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है, एंडोक्राइन सेल्स होते हैं जो म्यूकोसा के ना, उसके द्वारा सिक्रीट होता है। अब आपको इसको अच्छे से प्रेजेंट कैसे करना है, आपको ना सारे ऐसे एरोज लगा लगा के प्रेजेंट करना होता है सारा। आप अगर आप आंसर एरोज लगा लगा के टेबल की फॉर्म में आप प्रेजेंट करते हो ना, तो आपके मार्क्स ऑब्वियसली अच्छे आते हैं, ठीक है। सेफेलिक फेज जैसे कंडीशनल हो गया साइट स्मेल वगैरह से, unconditional presence of food in mouth, उसकी वजह से क्या होता है, वैगस नर्व स्टिमुलेट हो जाती है, जिससे क्या होता है, सिक्रीशन होती है गैस्ट्रिक जूस की, ठीक है। ऐसे ही बाकी में आपको लिखना है, मेन आपको नर्व याद रखनी होती है इसमें, ठीक है। तीनों में ऐसे लिख देना है, आपको अच्छे से प्रेजेंट करना है। उसके बाद ये हो गया हमारा mechanism of secretion of gastric juices. उसके बाद उसकी कॉम्पोजिशन, ये भी आपके सिलेबस का पॉइंट है कॉम्पोजिशन। देखो ये आपको सारे नहीं याद रखने होते इसमें ना, मेन मेन ये मैंने नॉलेज के लिए सारा लिख रखा है, मैं आपको मेन मेन बताती हूँ इसमें क्या क्या लिखना होता है। देखो सबसे पहले सलाइवा की बात करें, ठीक है, उसमें वाटर होता है 99.5% और सॉलिड्स होते हैं 0.5%। देखो ये दोनों चीज़ें सब में सेम है, सारे गैस्ट्रिक जूसेस में ये दोनों चीज़ें सेम है, ठीक है। आगे ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक और गैसेस, गैसेस सिर्फ सलाइवा वाले में लिखी हैं, ठीक है।
सलाइवा वाले में है गैसेस और बाकी में सर सभी में इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक दोनों चीज़ें हैं, ठीक है। अब सब में ये चीज़ें डिफरेंट है, बाकी चीज़ें सेम है, ठीक है। जैसे आपको पता ही है सलाइवा में क्या होता है, लाइजोजाइम का आपको पता होगा, अमाइलेज का, माल्टेज का, ठीक है, ये आपको पता ही होता है। ये मेन मेन याद रखना है, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, ठीक है। इनऑर्गेनिक आप याद कर लो, जैसे कि सोल सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम, ये तीन भी सभी में मोस्टली सेम है, ये आपको याद रख लेना। उसके बाद है गैस्ट्रिक जूस, देखो इसमें भी सेम ही है, ठीक है, सेम ही लिखा हुआ है, ऐसे ही आपको याद करना है। बस इसमें इंपॉर्टेंट गैस्ट्रिक में आपको पता ही है पेप्सिन, रेनिन ये होते हैं, गैस्ट्रिक लाइपेज होता है, ठीक है, ये आपको मेन इसमें याद रखना है। उसके बाद आता है पेनक्रेटिक यूज़, इसमें भी आपको पता है अमाइलेज होता है, पेनक्रेटिक अमाइलेज। देखो बाकी चीज़ें सेम ही है, water and solid, organic, inorganic, ठीक है, सोडियम, कैल्शियम, पोटासियम, ये आपको सेम ही मिलेगा सभी में, ठीक है। बस मेन मेन चीज़ें जो डिफरेंस है वो आपको याद रखना है, जैसे इसमें ट्रिप्सिन, इलास्टेज होता है, ठीक है। उसके बाद है सिकस इंट्रिकस, ठीक है, इसमें आपको याद रखना है डाईपेप्टाइडेज, ठीक है, अमाइनोपेप्टाइडेज, लाइपेस मेन याद रखना है इसमें आपको, सुक्रेज, माल्टेज, लैक्टेज, ठीक है, ये चीज़ें आपको इसमें याद रखनी है। ये स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। और उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन के यूज़ की बात करते हैं। अब देखो बाकी चीज़ें सेम, ऑर्गेनिक में एल्ब्यूमिन याद रखना है, ठीक है, इसमें आपको ग्लोबुलिन, म्यूसिन, यूरिया, ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। ये देखो इसमें तो सेम ही है, ठीक है। उसके बाद बाइल, बाइल का भी आपको पता है, बाइल साल्ट्स होते हैं, बाइल पिगमेंट्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल याद रखना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये चीज़ें आपको इसमें याद करनी है। ये कॉम्पोजिशन का पॉइंट आपके सिलेबस में है, ठीक है, आपको इसलिए याद करना है। आपको ऐसे ही जैसे एरोज लगा के ऐसे ही पूरा उसको फॉर्म सी बना के टेबल सा थोड़ा सा ऐसे ही उसको प्रेजेंट करना है। उसके बाद आपके सिलेबस का नेक्स्ट पॉइंट है फंक्शंस आते हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट उसके functions of salivary gland, functions of stomach. सबसे पहले functions of salivary gland digestion के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इंपॉर्टेंट है। देखो ये लुब्रिकेशन कर देता है फूड का, ठीक है, लुब्रिकेशन कर देगा, उसको मॉइस्ट कर देगा, तो जिसकी वजह से क्या होता है वो एक बॉलस की फॉर्म में बन जाता है, ठीक है, उसको फिर स्वॉलो करना अच्छे से ईजी हो जाता है, क्योंकि अगर खाना आगे पहुंचेगा तो ही उसकी digestion होगी, ठीक है, और क्लीन रखता है माउथ को, ठीक है, टेस्ट बड्स को अच्छा रखता है। इनिशिएट, देखो digestion की इनिशिएशन कहाँ से होती है, कहाँ से शुरू हो जाती है digestion, वो सलाइवा से, वहीं से शुरू होती है, माउथ से ही, तो उसके लिए इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन है, ठीक है। आपको digestion के पॉइंट ऑफ व्यू से ही मेन लिखना है, क्योंकि आप physiology of gastrointestinal tract पढ़ रहे हैं, ठीक है। वो पेपर में आपको ऐसे वन टू थ्री फोर ऐसे नहीं लिखना, ठीक है, उसको ऐसे पॉइंट बना के या एरो लगा के ही लिखना है, ठीक है, पॉइंट्स के नंबर नहीं, पॉइंट ऐसे पॉइंट्स में लिखना है, पैराग्राफ में नहीं लिखना होता।
उसके बाद है function of stomach, temporary storage of food, ठीक है, टेम्परेरी स्टोरेज करता है फूड की, ठीक है। मैकेनिकल ब्रेकडाउन इसका फंक्शन है जो, ठीक है। इसकी जो थ्री स्मूथ मसल्स लेयर होती है ना, ठीक है, वो क्या करती है, एक्ट एज चर्न की तरह एक्ट करती है, ठीक है, जिसमें फिर गैस्ट्रिक जूस एडेड हो जाता है, ठीक है, फिर जो सारा कंटेंट होता है वो लिक्विफाइड हो जाता है उसके ऐड होने से काइम में, ठीक है। ये भी digestion का इम्पोर्टेंट पार्ट है, ठीक है। और क्या फंक्शन है, ये आयरन की प्रिपरेशन, ये preparation of iron for the absorption, non specific defence against the microbes की तरह एक्ट करता है, ठीक है। और production, production and secretion of intrinsic factor needed for absorption of vitamin B twelve की अब्जॉर्प्शन के लिए जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। Secretion ऑफ हार्मोन गैस्ट्रिन, ठीक है, passage of gastric content into the duodenum, ये सारा ही digestion के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। उसके बाद है लीवर के फंक्शन, सारे आपको पॉइंट्स में लिखने हैं, ठीक है। मेटाबॉलिक फंक्शन किस किस का करता है, carbohydrates, लिपिड्स, protein, इन सब की metabolism करता है। उसके बाद है सिक्रीटरी फंक्शन करता है, सिक्रीट किसको करता है, बाइल पिगमेंट्स को, कोलेस्ट्रॉल को, बाइल सॉल्ट्स को सिक्रीट करता है। प्रोटेक्टिव फंक्शन करता है, डिटॉक्सिफिकेशन करता है, स्टोरेज करता है, ठीक है। आपको पता है क्या करना है, सारे मेन मेन पॉइंट्स के अंदर अंडरलाइन कर करके लिखना है, ठीक है। जैसे स्टोरेज, प्रोटेक्टिव, सिक्रेटरी फंक्शन, ठीक है, break down of erythrocytes, production of heat, ठीक है, filtration of bacteria, detoxification of drugs, ठीक है। उसके बाद आता है फंक्शंस ऑफ पैनक्रियाज, ठीक है। पैनक्रियाज का क्या फंक्शन है, डाइजेस्ट करता है protein, fats, carbohydrates and nucleic acid को, ठीक है। न्यूट्रलाइज कर देता है एच सी एल को इन काइम में दैट एंटर्स द ड्यूडेनियम, ठीक है। जब स्टोमक के बाद जाता है ना फूड, काइम बन जाता है, मैंने आपको बताया था अभी स्टोमक के फंक्शंस में, तो ये क्या करता है तब न्यूट्रलाइज कर देता है एच सी एल को पैनक्रियाज, ठीक है। पैनक्रियाटिक अल्फा अमाइलेज जो है वो action of carbohydrates, it it hydrolyse glycogen and starch को हाइड्रोलाइज कर देता है। जो पैनक्रियाटिक लाइपेज है वो क्या करता है, हाइड्रोलाइज करता है neutral fat to glycerol and esterase esters में। एक्सोक्राइन पैनक्रियाज क्या करती है, मेन फंक्शन का digestion का है जो एक्सोक्राइन पैनक्रियाज द्वारा ही होता है, ठीक है। digestion का जो भी मेन फंक्शन है, not by endocrine, only by exo. Functions of small intestine, mixing of chyme with digestive juices like succus entericus, pancreatic juice के साथ ये मिक्स कर देती है, क्योंकि ये किसके द्वारा होता है, movements of small intestine की वजह से ये सब होता है, ठीक है। और ये क्या मतलब ये दोनों ये सिक्योर्स इंटरकस, इंटेरोकाइनेज और ये हार्मोन्स, ये तीनों एक्सक्रीट होते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन द्वारा, ठीक है। इसमें क्या होता है, जो पेप्टाइडेज है, ठीक है, पेप्टाइड्स हैं जो, ठीक है, वो पेप्टाइडेसिस ये एक इंजाइम है, इसके वजह से कन्वर्ट हो जाते हैं अमाइनो एसिड्स में। देखो सभी आगे भी ऐसे लिखा हुआ है, जो सबसे पहले सबस्ट्रेट, फिर उस पर किस एंजाइम का एक्ट होता है, उस एंजाइम के एक्शन की वजह से जो एंड प्रोडक्ट निकलता है, ठीक है। आगे भी ऐसे ही है जो इसमें होता है। आगे देखो ऐसे सारे सुक्रोज वगैरह जो लिखे हुए हैं सारे क्या हैं, सबस्ट्रेट। ये क्या है सारे एंजाइम्स जो उन पे एक्ट करके फिर एंड प्रोडक्ट्स बना देते हैं, ठीक है। ये सारे एंजाइम्स हैं वो कहाँ के हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन के, ठीक है। अ, उसके बाद है functions of large intestine. Large intestine का क्या फंक्शन है, अ, ये ऑब्जर्व करता है वाटर का। देखो सबसे ज़्यादा जो ऑब्जॉर्प्शन होती है वाटर की वो कहाँ पे होती है, लार्ज इंटेस्टाइन। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है, ठीक है। और किस किस की करता है, electrolytes, alcohol, drugs like anaesthetic agents होते हैं, स्टेरॉइड्स होते हैं, उनकी एब्जॉर्प्शन करता है, ठीक है। After absorption of nutrients, water etcetera, the unwanted substance होते हैं जो, ठीक है, जो एक्स्ट्रा वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं लार्ज इंटेस्टाइन के, वो क्या फॉर्म करते हैं, फिकस, ठीक है। फिर इस this is excreted out. Goblet cells produce करते हैं mucus to act as a lubricant की तरह वहाँ पे एक्ट करता है, स्टोर करता है अनडाइजेस्टेड मटेरियल को, ठीक है, काफ़ी समय के लिए। और उसके बाद इसका एक फंक्शन है bacterial flora of large intestine का जो बैक्टीरियल फ्लोरा है वो सिंथेसाइज करता है folic acid, vitamin B twelve and vitamin K को। ये किसके लिए इंपॉर्टेंट है, आपको ऐसे ही ऐसे ही लिखना है, एरोज ही बना के ना ऐसे ही आपको पेपर में लिखना है। फॉलिक एसिड और विटामिन बी ट्वेल्व, इसकी एक्टिविटी क्या है, एरिथ्रोपोएटिक एक्टिविटी। आपको पता है ना ये सारे R B C, H B formation के लिए इंपॉर्टेंट है, एरिथ्रोसाइट बनाने में इंपॉर्टेंट है ये folic acid and vitamin B twelve. ये एक्टिविटी होगी विटामिन के की वजह से एक्टिविटी ब्लड क्लॉटिंग मैकेनिज्म में ये हेल्प करता है, ठीक है। उसके बाद देखो हमारा ये टॉपिक हो गया मैकेनिज्म। यहाँ से देखो मैकेनिज्म ऑफ सिक्रीशन और कॉम्पोजिशन हमने पढ़ लिया। उसके बाद functions of salivary gland, stomach, liver, pancreas, small intestine, large intestine, ये हमने पढ़ लिया। डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने पढ़ा है, ठीक है, मतलब यहाँ तक का आपका हो गया, ठीक है। अ, उसके बाद हमने पढ़ना है अभी मूवमेंट्स ऑफ गट, ठीक है, ये एंड देयर कंट्रोल, ठीक है, ये हम पढ़ेंगे अगला टॉपिक।
Movements of gut and their control. इसमें आपके सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से डीग्लूटेशन, peristalsis, defecation, ठीक है, ये पॉइंट्स हैं। सबसे पहले डीग्लूटेशन, डीग्लूटेशन और स्वॉलिंग भी कहते हैं इसको, is the process by which food moves from the mouth to the stomach. Mouth से लेके स्टोमक में फूड जाता है जो स्वॉलो करने के बाद, उस प्रोसेस को बोलते हैं डीग्लूटेशन, ठीक है। इसकी तीन स्टेजेस होती हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं ऑरल स्टेज, ठीक है। ये एक वॉलेंट्री स्टेज है, हम खुद से करते हैं ऐसे स्वॉलो, ठीक है, खाने को। ये एक वॉलेंट्री स्टेज है। Bolus from the mouth passes into the pharynx में पास होता है, ठीक है, by means of series of actions, ठीक है। ये कौन से एक्शंस हैं? Bolus is placed over the posterior dorsal surface of tongue पे जैसे हम रखते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, एंटीरियर पार्ट होता है, जो आगे का पार्ट होता है टंग का, वो रिट्रैक्टेड पीछे की तरफ चला जाता है, ड्रॉ बैक, ठीक है, रिट्रैक्टेड एंड डिप्रेस्ड होता है पीछे की तरफ और नीचे की तरफ, ठीक है। जो पोस्टीरियर पार्ट होता है टंग का वो एलिवेटेड होता है, प्लेस्ड हायर देन सराउंडिंग, मतलब आगे का पार्ट इंटीरियर तो नीचे और पीछे चला जाएगा और जो पोस्टीरियर पार्ट है वो थोड़ा ऊपर की तरफ हो जाएगा, ठीक है। This produce a positive pressure produce होता है जिसकी वजह से, ठीक है, पोस्टीरियर ऑरल कैविटी पीछे की तरफ, ठीक है। This pushes the food into the pharynx, जिसकी वजह से क्या होता है, फूड फेरिंग्स में चला जाता है, ठीक है। ये क्या है हमारी ऑरल स्टेज, ठीक है। उसके बाद है फेरेंजियल स्टेज। फेरेंजियल स्टेज में क्या होता है, ये एक इनवॉलेंट्री है, ठीक है, ये हम खुद से नहीं करते, इनवॉलेंट्री स्टेज है। Bolus is pushed from the pharynx to oesophagus. पहले तो गया माउथ से फेरिंग्स में, अब फेरिंग्स टू ईसोफेगस। इसके भी फोर पार्ट्स हैं, इसके फोर पार्ट्स नहीं है, मतलब इसमें फोर पार्ट्स होते हैं। जैसे हमें पता है कि खाना कहाँ कहाँ जा सकता है, एक तो मुंह में वापस आ सकता है, बैक इनटू माउथ आ सकता है, एक अपवर्ड जा सकता है नेजोफेरिंग्स में, एक फॉरवर्ड जा सकता है इनटू द लेरिंग्स में। पर क्या होता है, इनवॉलेंट्री स्टेज है ना ये खुद, इसमें क्या होता है, खुद से ही दीज पाथ्स आर प्रिवेंटेड, ये खुद से पाथ क्लोज कर देते, दीज पाथ्स आर प्रिवेंटेड, खाना इसमें नहीं जाता। डाउनवर्ड इनटू ईसोफेगस, जो फोर्थ पाथ है ना, ठीक है, इसमें इनवॉलेंट्री स्टेज है तो खाना खुद से ही इसमें चला जाता है। Since other three are closed the bolus has to pass only through the oesophagus, ठीक है, फिर वहाँ पे चला जाता है। उसके बाद थर्ड स्टेज आती है ईसोफेजियल स्टेज। देखो पहले हमने स्टेज पढ़ी ऑरल स्टेज, ठीक है, जिसमें आता है माउथ टू फेरिंग्स। उसके बाद हमने पढ़ी फेरेंजियल स्टेज जिसमें आता है फेरिंग्स टू ईसोफेगस, ठीक है। अब है ईसोफेजियल स्टेज, ठीक है, इसमें ईसोफेजियल से कहा जाता है स्टोमक में चला जाता है, ठीक है। किसकी वजह से होता है? By the movement of oesophagus, peristaltic waves, waves of contraction जो होती हैं उनकी वजह से जाता है, ठीक है। मूवमेंट ऑफ ईसोफेगस की वजह से, उसकी मूवमेंट्स की वजह से ही, उसकी मूवमेंट जो पेरिस्टालिक वेव्स हैं उसकी वजह से खाना स्टोमक में जाता है। ये क्या हो गई हमारी, मतलब माउथ से लेके स्टोमक में खाना चला गया, ये है हमारा ग्लूटिएशन, ठीक है, डीग्लूटिएशन। अब इसका रिफ्लेक्स जो है कंट्रोल, जो हमारे सिलेबस में लिखा हुआ है, इंपॉर्टेंट है कंट्रोल। इसमें देखो बिगिनिंग होती है स्वॉलोइंग की, एक वॉलेंट्री एक्ट है, ठीक है। इसमें भी आपको पॉइंट्स बना बना के लिखना है, ठीक है। ये एक वॉलेंट्री एक्ट है, हम खुद से स्वॉलो करते हैं। उसके बाद जो फेरेंजियल एंड ईजोफेजियल है वो क्या है, इनवॉलेंट्री है, ठीक है। सेंटर मतलब किन सेंटर की वजह से जो ग्लूटेशन पर डी ग्लूटेशन प्रोसेस हो रहा है वो कौन से हैं? Deglutition centre is at the floor of the fourth ventricle in the medulla oblongata of the brain पे ये सेंटर प्रेजेंट है, जिसकी वजह से ये प्रोसेस हो रहा है, यही इसको कंट्रोल करता है, ठीक है। उसके बाद है peristalsis, ठीक है। Peristalsis when the food enters the stomach, जब फूड है वो चला जाता है स्टोमक में, द पेरिस्टालिक जो कंट्रैक्शंस होती हैं और वेव्स होती हैं वो अपीयर हो जाती हैं, ठीक है। अब खाना स्टोमक में जा चुका है, ठीक है, फिर वो क्या होती है, पेरिस्टालिक कंट्रैक्शंस और वेव्स होने लगती हैं, ठीक है। जब स्टार्टिंग में तो वो स्लाइट होती हैं, ठीक है, उसके बाद उसके बाद वो ट्रैवल करती हैं टुवर्ड द पाइलोरस। जब खा मतलब खाना ट्रैवल करता है ना पाइलोरस मतलब स्टोमक के नीचे की पोर्शन में, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, contraction become deeper while travelling. जब वहाँ तक ट्रैवल करता है तो कंट्रैक्शंस पहले तो स्लाइट होती हैं, बाद में क्या हो जाती हैं, थोड़ी डीपर हो जाती हैं, ठीक है। Each peristaltic wave takes about one minute to travel from one point of origin to the ending. Point of origin देखो, स्टोमक का स्टार्टिंग से पाइलोरस तक एंड तक उसको कितना टाइम लगता है, वन मिनट, उस कंट्रैक्शन वेव ऑफ कंट्रैक्शन को, ठीक है। पेरिस्टालिक वेव भी जिसको बोलते हैं, also called as digestive peristalsis भी इसको बोलते हैं, क्योंकि ये एक रिस्पॉन्सिबल है for grinding of food, food को ग्राइंड करने में, ठीक है, पार्टिकल्स में उसको मिक्स करने में विद द गैस्ट्रिक जूस, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद इसका कंट्रोल किसकी वजह से हो रहा है, जो सारा प्रोसेस है पेरिस्टालिसिस का, इसका कंट्रोल हो रहा है by medulla oblongata and enteric nervous system. Enteric nervous system के बारे में आप आगे भी पढ़ोगे, आपके सिलेबस में है। डिफेक्शन, ठीक है, इसमें आता है voiding of faeces is known as defecation, discharge और drain out of the faeces, excrete करना, ठीक है। Faeces is formed in large intestine में ये बनता है, जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है, ठीक है। स्टोर्ड होता है सिग्मॉइड कोलन में by the stimulus defecation reflex होता है, उसकी वजह से क्या होता है, जो फिकस है वो expelled out through the anus से एक्सक्रीट हो जाता है, एक्सपेल्ड आउट हो जाता है, ठीक है। uh, इसका कंट्रोल पहले this is prevented by the tonic constrictions of anal sphincter in the absence of stimulus. देखो जब एक्सक्रीशन नहीं हो रही होती, मतलब एब्सेंस होता है स्टिमुलस का, तो वो किस चीज़ की वजह से प्रिवेंट होता है, tonic constrictions of anal sphincter, ठीक है। और उसके बाद आता है डीग्लूटिश डिफेक्शन रिफ्लेक्स, उसका कंट्रोल, ठीक है। During the development of mass movements, जब काफ़ी सारी मास मूवमेंट्स बन जाती हैं, ठीक है, the faeces is pushed into the rectum, जो फिकस है उसको वो खुद से रेक्टम में पुश हो जाता है, ठीक है। डिफेक्शन रिफ्लेक्स शुरू हो जाता है। इसमें क्या होता है, कंट्रैक्शन होती है रेक्टम की, ठीक है, और रिलैक्सेशन होती है internal and external anal sphincter की, जिसकी वजह से ये प्रोसेस होता है। एक टॉपिक हमारा और कवर हो गया इसमें सिलेबस का। उसके बाद enteric nervous system, ठीक है। आपके एक सब्सक्राइबर की वजह से मुझे काफ़ी सपोर्ट मिलती है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें please. Enteric nervous system, the enteric nervous system is a nervous system है Gastrointestinal system का। मतलब ये एक नर्वस सिस्टम की तरह ही जो हमारा enteric Gastrointestinal system है वहाँ पे एक्ट करता है, ठीक है। विच इसमें ब्रेन की इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, ठीक है। Which acts as autonomously autonomously inside the stomach और इंटेस्टाइन में एक्ट करता है, ठीक है। ये एक these are reflex circuits होते हैं which exist within the enteric nervous system में एक्ट करते हैं। They need no instruction from the brain. Main important चीज़ जो आपको इसमें याद रखनी है, इसमें कोई भी इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम द ब्रेन नहीं होता, ठीक है। जो ये enteric nervous system है, ये खुद का स्टोमक और इंटेस्टाइन का खुद का एक नर्वस सिस्टम है। These reflex circuits are split into two layers में डिवाइड होते हैं, सबम्यूकोसल प्लेक्सिस एंड मेसेंट्रिक प्लेक्सिस, ठीक है। वो इसके बारे में आपको बताऊंगी आगे पूरी डायग्राम में। For example, when you eat food your small intestine is in the primary source of nutritional absorption वहाँ पे होती है, ठीक है। जब भी हम खाना खाते हैं तो हमारी जो न्यूट्रिशन की एब्जॉर्प्शन होती है वो इंटेस्टाइन में होती है। इंटेस्टाइन में जब न्यूट्रिशन आ जाता है, ठीक है, न्यूट्रिएंट्स आ जाते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, इंटेस्टाइन क्या करती है, वो अपनी कॉन्ट्रैक्टाइल एक्टिविटी को इंक्रीज़ कर देती है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्टाइल एक्टिविटी को इंक्रीज़ कर देती है, ठीक है। ये सब किसकी, मतलब विदाउट कंसल्टिंग द ब्रेन ये खुद से करती है इंटेस्टाइन, ठीक है। ये एक इसकी यूनिक कैपेबिलिटी है। That's why GIT और gut को हम सेकंड ब्रेन भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि ये खुद से, यहाँ पे ब्रेन की ज़रूरत नहीं, ये खुद से करती है अपनी, ठीक है। और रफली five hundred million neurons embedded in the gut present होते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें आगे भी आएगा थोड़ा enteric nervous system के बारे में। उससे पहले हम देखते हैं physiology ऑफ जो Gastrointestinal tract है उसमें जो अगला पॉइंट लिखा हुआ है, ठीक है, जो सबसे फर्स्ट हमारा पॉइंट है digestion में functional anatomy of digestive system, ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है पर आपको यहीं से शुरू करना है, ठीक है। शुरू से डेफिनेशन से ही शुरू करना है functional anatomy of digestive system का। Digestion is defined as the process by which food is broken into small chemical substances या फिर सब्सटेंसेस स्मॉल, मतलब इसमें क्या होता है जो फूड सब्सटेंसेस होते हैं उनको स्मॉल स्मॉल सब्सटेंसेस में तोड़ना ही क्या है digestion, ठीक है। जिसमें और क्या है दैट कैन बी अब्जॉर्ब्ड होते हैं, ठीक है, and use as nutrients by the body. Digestive system के फंक्शन क्या क्या हैं, पहले तो इंजेशन करना फूड का, उसको ब्रेक करना, उसको ट्रांसपोर्ट करना, ठीक है, सिक्रीशन करना इंपॉर्टेंट एंजाइम्स की, ठीक है, और digestion करना, अब्जॉर्प्शन करना, रिमूवल करना, सारा सीक्वेंस में लिखा हुआ है कि क्या क्या करता है digestivesystem. इसको भी आपको पॉइंट्स में लिखना है। उसके बाद digestive system is made up of gastrointestinal tract और एलिमेंट्री कनाल जिसको बोलते हैं हम, और accessory organs which helps in the process of digestion and absorption में जो हेल्प करते हैं, ठीक है। जो gi tract है वो एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर की फॉर्म में है, एक्सटेंडिंग फ्रॉम कहाँ से कहाँ तक, माउथ टू द एनस, पूरे उस लेंथ को हम क्या बोलते हैं, gi tract, ठीक है। Is formed by two types of organs होते हैं इसमें, प्राइमरी और एसेसरी। प्राइमरी तो जो मेन, एसेसरी जो हेल्प करते हैं। आप इसमें एक डायग्राम भी बना सकते हो, ये वाली माउथ टू द एनस, ठीक है। और उसके बाद primary and accessory digestive organs देख लेते हैं हम। प्राइमरी जो mouth, stomach, pharynx, oesophagus, small intestine, large intestine, ये हो गए। एसेसरी में देखो टीथ, जैसे टीथ भी तो हेल्प करते ही है ना, मेन प्राइमरी नहीं है पर सेकेंडरी हम एसेसरी इसको बोल सकते हैं, मतलब ये भी तो हेल्प करते हैं हमारी digestion में। Liver, gall bladder, tongue, salivary glands, ठीक है। एक्सोक्राइन पार्ट ऑफ पैनक्रियास, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि जो एक्सोक्राइन पार्ट है पैनक्रियास का वही पार्टिसिपेट करता है in the process of digestion में, ठीक है। और इन इनके बारे में आपको बस थोड़ा थोड़ा ही लिखना है, क्योंकि ये फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग ही आता है functional anatomy, ठीक है। वॉल ऑफ, इसको आपको फंक्शन के हिसाब से ही मेन लिखना होता है physiology के पेपर में, ठीक है। और anatomy में आपको स्ट्रक्चर के हिसाब से ज़्यादा लिखना होता है। वॉल ऑफ gi इसकी फोर लेयर्स होती हैं, mucus, submucous, muscular layer, serous, serous layer, ठीक है। ये आपने पहले से ही पढ़ रखा होता है वैसे पहले ये चारों लेयर्स के बारे में।
ठीक है, सबसे पहली लेयर की बात करते हैं, इनर मोस्ट लेयर है जो म्यूकस लेयर, ठीक है। It faces the cavity of GIT tract. This layer forms the irregular folds होते हैं दिस लेयर में, ठीक है। मैं आपको डायग्राम में भी दिखाऊंगी आगे। इरेगुलर फोल्ड्स होते हैं stomach and small finger like foldings होती हैं, ठीक है, villi in the small intestine, ठीक है। ये सब इसमें कवर होता है इस लेयर में, ठीक है। Has goblet cells which secrete mucus that helps in the lubrication में जो हेल्प करते हैं। उसके बाद सब म्यूकस लेयर, ठीक है, ये रही second layer, prevent present all over the, सभी जगह प्रेजेंट होता है, एक्सेप्ट द माउथ फेयरिंग्स, मतलब digestivesystem जो gi tract है उसमें सभी जगह प्रेजेंट होता है, एक्सेप्ट द माउथ फेयरिंग्स, ठीक है। Blood vessels, lymphatic vessels and nerve plexus are present in this layer, ये तीनों प्रेजेंट होते हैं, blood vessels, lymphatic vessels and nerve plexus इसमें प्रेजेंट होता है और प्रेजेंट ऑल ओवर होता है, पर एक्सेप्ट किसमें, माउथ और फेरिंग्स को छोड़ के, ठीक है। उसके बाद थर्ड है मस्कुलर लेयर, ठीक है। ये किस फॉर्म्ड बाय स्मूथ मसल्स की बनी होती है, ठीक है। Arranged into the inner circle, इसके भी आगे दो पार्ट है, inner circular, outer longitudinal, third layer के। उसके बाद है फोर्थ लेयर, ये कनेक्टिव टिश्यू से बनी होती है, ठीक है, एंड थिन मेसोथेलियम से ये बनी होती है। ये देखो लेयर जिसमें, ठीक है, सारी दी हुई हैं। न देखो मैंने आपको बताया था enteric nervous system के बारे में, ठीक है। यो इसमें है nerve supply to GIT, intrinsic nerve supply and extrinsic. जो इंट्रिंसिक नर्व सप्लाई है वो क्या फॉर्म करती है, enteric nervous system यहीं से फॉर्म होता है। देखो अगर तो आपको फाइव मार्क्स में आया enteric nervous system, जो आपको मैंने पहले बताया ना, वही बस उतना ही लिखना है आपको फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग। अगर आपको टेन मार्क्स में आता है, ठीक है, या फिफ्टीन मार्क्स में आता है, तो ही आपको ये चीज़ें इंक्लूड करनी है उसमें, ठीक है। Enteric nervous system that control all the secretion and movements of GIT, ठीक है। इसके टू मेजर नेटवर्क्स होते हैं, यूरबैक्स प्लेक्सिस एंड मिजन्स प्लेक्स। ये काम देखो, ये रहा यूरबैक्स प्लेक्सिस, ठीक है, और उसके बाद है मिजनर्स प्लेक्सिस, ये आपको डायग्राम में पता चल रहा होगा, ठीक है। जो मिजनर्स प्लेक्सिस है वो तो सेकंड लेयर और थर्ड लेयर के बीच प्रेजेंट होता है, ठीक है। और ये यूरिबैक्स प्लेक्सिस है वो जो थर्ड लेयर के दो पार्ट में वो डिवाइड किया था ना हमने, inner circular and outer longitudinal, तो उन दोनों के बीच में प्रेजेंट होता है, ठीक है। जो एक्सट्रिंसिक नर्वस सिस्टम है वो कंट्रोल करता है enteric nervous system को, जो इंट्रिंसिक है वो तो फॉर्म करता है, ठीक है, और जो एक्सट्रिंसिक है वो कंट्रोल करता है, ठीक है। ये form the autonomic nervous system बहुत सिम्पैथिक एंड पैरासिम्पैथिक, इसके बारे में आगे हम देखते हैं।
पहले तो यूरोबैक्स प्लेक्सिस, ठीक है, ये प्रेजेंट होता है जो थर्ड लेयर है ना उसकी दो पार्टीशन थी, इनर सर्कुलर आउटर लॉन्गिट्यूडनल, उन दोनों के बीच में ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये इनका इसका मेन फंक्शन क्या है, ये रेगुलेट करता है movement of GIT tract को, ठीक है। Some nerve fibers of this plex accelerate the movements by secreting the excitatory neurotransmitter substances like acetylcholine and serotonin, ठीक है, इसके द्वारा, ठीक है। Other fibers of this plex inhibit the GIT motility by secreting the inhibitory, मतलब रोकता है न्यूरोट्रांसमीटर सच एज न्यूरोटेंसिन को। आपको ये सब याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको थोड़ा सा इसका कि किसके बीच प्रेजेंट होता है और इसका मेन फंक्शन क्या है, to regulate the movements of GIT tract, इतना इनफ है, ठीक है। enteric nervous system के लिए इतना इनफ है। अगर आपको फाइव मार्क्स के आता के लिए आता है, जो पहले मैंने आपको पेज पे करवाया, उतना इनफ है। अगर आपको फिर भी टेन और टू फिफ्टीन मार्क्स के लिए आता है तो आपको ये चीज़ें ऐड करनी है। जो functional anatomy है वो भी आपको फाइव मार्क्स के अकॉर्डिंग आता है, उसमें भी आपको बस उतना ही ऐड करना है जो मैंने आपको पहले पढ़ाया पढ़ाया और थोड़ा सा इसमें से ऐड कर देना है, ठीक है। उसके बाद है मीजन्स नर्व, ये सेकंड और थर्ड लेयर के बीच होता है, ठीक है। इसका क्या फंक्शन है, regulation of secretory function of GIT tract, बस आपको आपको इतना ही याद करना है। उसके बाद सिम्फेटिक नर्व फाइबर्स, ठीक है, एंड पैरासिम्पैथिक। सिम्फेटिक का फंक्शन क्या करता है, फंक्शन क्या होता है, वैसे इसका भी आपको थोड़ा सा याद रखना है कि ये इनहिबिट करता है movements and decrease the secretion of GIT tract, ठीक है। ये तो इनहिबिट करता है, जो पैरासिम्पैथिक है वो क्या करता है, एक्सेलरेट करता है उनको, ठीक है। दोनों का अपोजिट फंक्शन है। उसके बाद आपके सिलेबस का next point, digestion and metabolism of proteins, ठीक है। protein की जो digestion है वो कहाँ पे होती है, स्टोमक एंड इंटेस्टाइन में। सबसे पहले हम बात करेंगे इन स्टोमक की, ठीक है। जो पैराइटल सेल्स होते हैं वो सिक्रीट करते हैं स्टोमक में एच सी एल। जो पैराइटल सेल्स होते हैं स्टोमक के वो सिक्रीट करते हैं H C L, hydrochloric acid, ठीक है। जो पेप्सिनोजन है, protein का पार्ट जो हम खाते हैं, ठीक है, वो एच सी एल की द्वारा जब एच सी एल का उस पर एक्शन होता है तो वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, पेप्सिन में, ठीक है। जो चीफ सेल्स होते हैं स्टोमक के वो सिक्रीट करते हैं पेप्सिनोजन, ठीक है। पहले तो एच सी एल का एक्शन हो गया उस पर, उसके बाद पेप्सिनोजन का एक्शन हो जाएगा उस पर, ठीक है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में फिर जाता है जब प्रोटीन्स वो, तो exocrine pancreas secrete into स्मॉल इंटेस्टाइन एक्सोक्राइन, जैसे मैंने आपको बताया कि एक्सोक्राइन पेनक्रियाज है जो पार्टिसिपेट करती हैं, उसकी जो सिक्रीशन कहाँ पे पहुँचती है, स्मॉल इंटेस्टाइन में उसकी सिक्रीशन जाती है। वहाँ पे फिर क्या होता है, जो एंटीरोपेप्टाइडेज जो सारे इंजाइम्स हैं वो एक्ट करते हैं, ठीक है। ट्रिप्सिनोजन, कीमोट्रिप्सिनोजन, प्रोइलास्टेज इन पे एक्ट करते हैं और अपने एंड प्रोडक्ट्स बनाते हैं। एक्सोपेप्टाइडेज, ठीक है, प्रो कार्बो ऑक्सीपेप्टाइडेज पे एक्ट करता है ट्रिप्सिन, क्या बन जाता है, कार्बो ऑक्सीपेप्टाइडेज, ठीक है। नेक्स्ट सिक्रीशन है, secretion by brush board brush border of small intestine की वजह से जो होती है अमाइनोपेप्टाइडेज जो सिक्रीशन होती है, जो सिक्रीट करता है ये, वो क्या करता है, क्लाइवेज कर देता है, ठीक है, उसकी पार्टीशन कर देता है one amino acid other from the amino terminal से, ठीक है, जिसकी वजह से देखो protein का मेन बनना किसने होता है, उसने अमाइनो एसिड में होती है उसकी metabolism digestion, ठीक है, उसी में देखो बन गया लास्ट तक अमाइनो एसिड तक। उसके बाद fats एंड लिपिड की digestion एंड अब्जॉर्प्शन है आपके सिलेबस में। The first step in the digestion of triacylglycerols, देखो इसमें इसकी digestion किसमें होगी fats की, ट्राई टू मोनो, आपको ये चीज़ याद रखनी है, आपको ट्राई से मोनो तक पहुंचाना है, ठीक है। फर्स्ट स्टेप होता है digestion में, इसमें क्या होता है, ट्राई एसिल ग्लिसरोल्स एंड फॉस्फोलिपिड्स है बिगिन इन द माउथ, ठीक है, माउथ में होनी शुरू हो जाती है as the lipid encounter the saliva के द्वारा। इंजाइम कौन सा एक्टिव करता है सलाइवा का, लिंजो लाइपेज। जो लिंजो लाइपेज है सलाइवा का इंजाइम, वो स्टार्टिंग में माउथ में ही एक्ट करना शुरू कर देता है fats के ऊपर, मतलब इसकी digestion माउथ में ही शुरू हो जाती है, ठीक है। सबसे पहले माउथ की बात होगी, उसके बाद स्टोमक में। स्टोमक में कौन सा एंजाइम एक्ट करता है fats के ऊपर, गैस्ट्रिक लाइपेज, ठीक है, गैस्ट्रिक लाइपेज एक्ट करता है। वो क्या करता है, ट्राई एसिल ग्लिसरोल्स को डाई ग्लिसराइड्स में बदल जाता है। देखो ट्राई किस में कन्वर्ट हो गया, डाई ग्लिसराइड्स। डाई के बाद होता है मोनो, वो कहाँ पे होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में। जो पेनक्रियाटिक लाइपेज है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में सिक्रीशन उसकी जाती है, ठीक है। फिर वो क्या करता है, fats को फैटी एसिड्स एंड मोनोग्लिसराइड्स में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। आपको याद ऐसे ही रखना है इसको। देखो जैसे protein में आपको मेन चीज़ क्या याद रखनी है कि पहले स्टोमक में फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है, पहले स्टोमक में फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में। और उसके बाद आपको ऐसे fats की याद रखनी है, पहले सबसे पहले शुरू होता है माउथ में, फिर स्टोमक में, फिर आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन में।
देखो protein की protein से शुरू होकर अमाइनो एसिड तक ख़त्म हो रही है और fats की ट्राईग्लिसरॉल से शुरू होके मोनोग्लिसरो ग्लिसराइड तक जा रही है, ठीक है। उसके बाद आते हैं carbohydrates. जो carbohydrates हैं, देखो कोई भी है, इसकी इसकी भी माउथ से शुरू हो रही है, ठीक है, इंटेस्टाइन तक, माउथ से इंटेस्टाइन तक। माउथ में क्या होता है, जो सलेवरी अमाइलेज है, ठीक है, fats के ऊपर कौन सा एक्ट कर रहा था, लाइपेज, इसमें कौन सा एक्ट करता है, अमाइलेज, ठीक है। Food contain starch, glycogen, disaccharide, cellulose जो फूड कंटेन करता है, जब वो माउथ में जाता है, माउथ में सलिवरी अमाइलेज उस पर एक्ट करता है फूड पे, ठीक है, उसकी वहाँ पे क्या हो जाती है, पार्शियल पार्शियल digestion हो जाती है टू the dextrin. तो वहाँ पे वो चीज़ें किस में कन्वर्ट हो जाती हैं, डेक्सट्रिन में, ठीक है। इसकी आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि इसकी digestion स्टोमक में नहीं होती, carbohydrates की digestion स्टोमक में नहीं होती, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन में आगे जो पैनक्रेटिक अमाइलेज है, इसमें आपको अमाइलेज याद रखना है, इसमें सलेवरी अमाइलेज और पैनक्रेटिक अमाइलेज है, ठीक है, वो एक्ट करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, पॉलीसेक्राइड्स, डाइसेक्राइड्स एंड ओलिगोसेक्राइड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। डाइसेक्राइड्स तक पहुंच गई बात। उसके बाद इंटेस्टाइनल जो ब्रश बॉर्डर है, ठीक है, इन स्मॉल इंटेस्टाइन का, आ, उसके पास क्या होता है, लैक्टेज, सुक्रेज, ओलिगोसेक्राइडेसिस होते हैं, ठीक है। ये इस फिर ये क्या करते हैं, डाइसेक्राइड्स पे एक्ट करते हैं, उसको कन्वर्ट कर देते हैं मोनोसेक्राइड्स में, ठीक है। जो एज एज वाले एंजाइम होते हैं ना, एज एज वाले, वो एंजाइम वो एंजाइम्स होते हैं, ठीक है, वही एक्ट करते हैं ऐसे di to mono, tri to di, di to mono, monosaccharide में फिर वो कन्वर्ट हो जाता है। ऐसे ही आपको एरोज बना बना के लिखना है, थोड़ा प्रेजेंटेबल लगता है, ठीक है। उसके बाद देखो आ, हमारा enteric nervous system भी हो गया, digestion and metabolism of protein, fats and carbohydrates भी हो गया, ठीक है, और functional anatomy भी होगी, ये सारा पहले हो गया था, ठीक है। movements of gut हो गया हमारा, कहाँ तक हो गया, यहाँ तक हो गया, ठीक है। उसके बाद जो बचे टॉपिक हैं vitamins, minerals, ठीक है, इनका इनके अंदर जो भी आता है डेली रिक्वायरमेंट, इनके फंक्शन, इनका हाइपो एंड हाइपर vitamins, ये सारा एक ही टॉपिक है। अब इतना टॉपिक बचा हमारा, ठीक है। आ, उसके बाद वैसे देखो जो vitamins and minerals हैं उनमें समझाने वाला ऐसे कुछ नहीं होता, आपको ये चीज़ें याद करनी होती हैं, ठीक है। तो इसके मैं एक आ, मैं आपको आपको एक दो विटामिन बता, बता देती हूँ आगे, ठीक है। मैं अगले अलग से एक इसकी वीडियो पूरी अपलोड कर देती हूँ जिसमें सिर्फ नोट्स होंगे मेरे, आपको हेल्पफुल होंगे काफ़ी, पूरे अच्छे से मैंने बनाए हुए हैं। अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब, शेयर और लाइक ज़रूर करें। अगला देखो vitamins.
Vitamins क्या है, देखो इसमें ना सारा याद करने वाला होता है। मैं आपको क्या करती हूँ, एक विटामिन समझा देती हूँ ताकि आपको मेरे नोट्स समझ आ जाएँ कि मैंने कैसे बनाए हुए हैं, ठीक है। आपको पता चल जाएगा कि कैसे विटामिन एंड minerals कैसे पढ़ने हैं, ठीक है, कि कैसे पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको इसमें याद करना है। सारा कुछ नहीं, मैंने नॉलेज के हिसाब से ज़्यादा बनाया हुआ है, आपको सारा कुछ नहीं लिखना, बस इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो मैं बताऊँगी ना वही आपको करना है। देखो जैसे विटामिन सी की बात कर लेते हैं हम, ठीक है। इसमें आपको मेन चीज़ याद रखनी है, इसको एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं, ठीक है। ये एक एंटीबायोटिक विटामिन है, ठीक है। डेली रिक्वायरमेंट जो सब में मैंने लिखी हुई है ना, वो सिर्फ आपको अडल्ट्स की याद रखनी है, क्योंकि आपके सिलेबस में है डेली रिक्वायरमेंट याद करना, ठीक है। वो सिर्फ आप इसीलिए अडल्ट्स की याद कर लो, बाकी याद भी नहीं होती इतनी सारी, ठीक है, लास्ट तक याद भी नहीं रहता, नहीं तो फिर आप सिर्फ अडल्ट्स की याद कर लो डेली रिक्वायरमेंट। बाकी मैंने लिख रखी है, अगर आपको याद करनी हो तो, ठीक है। सोर्सेज, सोर्सेज इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे गावा, लेमन, पाइनएप्पल, ऑरेंज, ठीक है, जो भी सिट्रिक फ्रूट ज़्यादा जिसमें होता है, उसके अलावा भी होते हैं विटामिन सी के सोर्सेज। देखो इसमें आपको डेली रिक्वायरमेंट में याद करनी है क्योंकि आपके सिलेबस में है, सोर्सेज हैं आपके सिलेबस में याद करना है। इसका फंक्शन इंपॉर्टेंट होता है, क्या फंक्शन है इसका, ग्रोथ एंड रिपेयर में फंक्शन है, कोलेजन फॉर्मेशन में फंक्शन है, आयरन की अब्जॉर्प्शन, ये इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन है विटामिन सी का। ये क्या करता है, विट आयरन की अब्जॉर्प्शन करता है, ठीक है, विटामिन सी, ठीक है। इसकी डेफिशिएंसी, क्योंकि आपको hypo vitamin and hyper vitamin जो आपका टॉपिक है सिलेबस का, उसकी भी देखो हाइपो तो हो गया डेफिशिएंसी, हाइपर क्या हो गया टॉक्सिसिटी, ठीक है। आपको ये चीज़ मेन याद रखनी है, हाइपो मतलब डेफिशिएंसी और हाइपर मतलब टॉक्सिसिटी, ठीक है। डेफिशिएंसी देखो, इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, स्कर्वे, ठीक है, और डेफिशिएंसी सिम्टम्स, इसके लिए आपको शेड्स वर्ड याद रखना है। स्टार्टिंग वाला देखो S H A D E S, इससे आपको इसके सिम्टम्स याद रखने हैं। डेफिशिएंसी मेन आपको याद रखना है कि कौन सी है इसकी स्कर्वी। और उसके बाद हाइपर विटामिन, हाइपो वाला हो गया आपका सिलेबस का, हाइपर वाले में टॉक्सिसिटी आती है, ठीक है। इसका चार्ट तो मैंने एक साथ ही दिया हुआ है सारे विटामिन्स का, ठीक है। इसमें देखो कहाँ गया विटामिन सी, ये रहा विटामिन सी। इसकी हाइपर विटामिनोसिस मतलब इसकी टॉक्सिसिटी, जब इसकी डोज हम ज़्यादा, जो अडल्ट की इसकी डोज डेली रिक्वायरमेंट बताई गई है, अगर हम उससे ज़्यादा लेते हैं ना तो ये सारे सिम्टम्स हो जाते हैं, kidney and gall bladder stones हो सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद ये सारे जो मैंने रेफरेंसेस वगैरह लिए हुए हैं ना, ये मैंने पूरा physiology का पढ़ाया, जो physiology का इसका रेफरेंस, इसका मेन बुक शंभुलिंगम और ए के जैन जो भी इसकी बुक्स हैं मेन बुक्स, उनमें उन्हीं से देख के मैंने इसके नोट्स बनाए थे, ठीक है।
जो vitamins की ये रही स्टेजेस ऑफ ग्लू degutition की, ये फ़ोटो पहले ऐड नहीं हुई, ठीक है। स्टेजेस ऑफ degutition, इसकी डायग्राम आप देख सकते हो, ठीक है। और like share और subscribe ज़रूर करें। और जो vitamins and minerals, minerals की भी वीडियो मैंने डाली है, ठीक है, वो मैंने बस नोट्स हैं क्योंकि उसमें याद करने वाला नहीं होता, मैंने वो वीडियो डाल देनी है अभी, ठीक है। Thank you so much.